आज के इस वीडियो में हम लोग सिखेंगे एलजेब्रा का सबसे इंपोटेंट डिवाइट मतलब जो होता है उसके बारे में हम लोग सिखेंगे कि जो एलजेब्रा होता है उसका डिवीजन कैसे बनाया जाता है और क्या इसमें इंपोटेंट होता है और बहुत ही मतलब इजी तरीकों से इसे डिवाइट करना सिखेंगे क्यूंकि इस वीडियो में यह एलजेब्रा का अगर आपने अच्छा तरीके से समझ लिया तो समझे कि जिन्दकी में कभी भी एलजेब्रा का डिवाइट से आप डरिंगे नहीं ता आये स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले कि एलजेब्रा का जो डिवीजन होता है वो काइस कैसे मतलब बनाया जाता है कैसे उसमें क्या रूल होते हैं और क्या मतलब कैसे उसे आसान तरीकों से डिवाइट करते हैं तो यह सब इस वीडियो में हम लोग आच्छे तरीकों सो देखेंगे तरहीं स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि एलजेब्रा का जो डिवाइड होता ह और सपोज एक दम डिटेल से समझते कि कैसे उसे मतलब की सवग किया जाया तरह स्टार्ट करते हैं कि इंजामपल के द्वारा तो सपोज एक माली जी हम यहां पे इंजामपल दें एक से भी वाइड करना है एक स्क्यूप पर फिरी एक स्क्राइब पर पर फिरी एक स्पलाश से नहीं यह बहुत की इजी कोशन लिखे तो आईसे आप घबड़ाएगा मत की इजी कोशन लिखे इस अरे इसे ही बताएंगे लेकिन यह पाला इस्टेप यानि टाइप वान है जो बहुत ही इजी है जब टाइप 2 टाइप 3 चलेगे तो बहुत ही हाट हो जाएगा आए स्टार्ट करते हैं कि कैसे ही इजी तरीकों से सल्ब किया जाएगा और आप सपोजेट मालेजे कि आप 6 कलास में हो 7 में हो 8 में हो 9 में घेवा आपको शीखना बहुत ही जरूरी है अगर आपको अज़ार का डिवीशन नहीं आता है तो समझ यह कि आपको मैं मतलब बनाने में तक अंच सब्सक्राइगा यह तो कोशन है जो बहुत ही एजी है और इसे आप एक बार में मतलब समझने की कोशिज करेंगे तो आप साउट कर देगे जैसे इस कोशन को बनाने के लिए तक कहीं से इसे भीवाइट करेंगा तो सपोज इतमानी है यहां पर एक से पहले कोशन को समझते हैं कि क्या करना चा यहां पर दिवाइट करने को कि यहां पर आता है तो देखा जाता है कि कितने तर्म पढ़ेंगे आखी यह ता आए तर आएगांगे सर्टिसे गफाइब को अगर हम प्र ताइमस पढते हैं यहां पर यहां पर ताइगा और यह तो उसी तरह मतलब से रूल इसमें अपलाई होता है जिसे आपको एक सर इसमें तो एक नहीं है एक दो तीर चाह इसमें तीर चाहर डीजिट है तो यह कैसे सब्सक्राइब तो यह फिर अगर चुप जेट माले जी इसे टाइब को देड़े तू एक फोर तो क्या आप क तो यहां पर यहां पर एक स्क्राइब करें तो कहा जाता है मतलब समझने की यह कोशिश करिए कि एक समय किस नंबर यह किस से कि मतलब यह इक स्क्राइब करना है तो यहां पर एक स्क्राइब करना है तो इसमें एक्स में किसी कर दिया जाए कि मतलब यह इक स्क्राइब करना है तो अगर यहां पर यहां पर यहां पर यह क्या हो जाएगा यह जो है यह जो है और इम और इन जो है यह पावर हो तो होता क्या है कि बेस जब से रहाता है तो बेस को लिख दिया जाता है ऐसे ही लिख दिया जाता है इसका पावर यह जोडिया जाए आधा इस बेस को यह से ही लिख दिये तो इसी तरह इस कोश्चन अप्लाई होगा जैसे देखें भंका है कि एक्स का पावर वान इन्टू एक्स का पावर टू इसको सॉल्ड कीजिए तो आप करिये ज़सर इसको सॉल्ड कैसे करेंगे तो ध्याद दिजिए गई इसी फर्मूला पर ससार आप जोड़ देंगे यानि आड़कर देंगे तो यह हो जाएगा एक्स का पावर प्यरी यह देखिये ध्यान से इसमें हम आपको यह स्धान आप यहाँ पर लोगों को बता रहे थे क्या बता रहे थे कि सपोर्जेट मानें जिए कि यहाँ पर इसे और यहां पर एक्सक्यू करना है तो क्या करेंगे तो एक्सक्यू होगा तब है इस बराने आगे अगे तो समझने आपको प्रॉशन बदाने और अदेखें ध्यां से कि यहां पे क्या करने साइम चेंज क्या कि हिस हैं बतल है जैसा कि मालीजी एठ हो यह दोनों पलास ने हो यह बटाइए यानि जीरो हो सकता है इसीलिए हम क्या कि यह भी प्रस में यहां पर सांट्ट करना पड़ेगा जब साइंट्ट करेंगे तो यह माइनस हो जाएगा यानि यहां पे नहीं यहां पर कर सके और यह तुन ओप्तेट यह पारला स्टेप जीश्ट तरह जीश्ट इस्टूडेंट को समझ में आगा होगा उसी तरह equal मतलब तो रूल इसमें अप्लाई होगा इसमें होगा और यह तो मालिज एक्स नहीं है तो एसे ही डिमाइंडर में उसे लिख देंगे जिससे इसके यूज़ करते हैं अब कहेंगे बहुत बच्चे की दिमाग में चौड आओगा सर यहां पे अवगा इसमें नहीं है किया करें तो यहां पर डिमाग में यह चलना चाहिए कि यहाँ पे जो एक से इसी में multiply करके इतना लाना है जैसे हम आपको कहें सपर्जेट एक इंजम्पर बताते हैं आपके पास दो रूपिया है आपको कहें कि 6 रूपी के बुराबर आपको करना है समझेगा ठीक से आपके पास 2 रूपे हैं और 6 रूपे के बुराबर करना है तो देखें यह दो रूपे हैं यह यह है और यह 6 रूपे हैं जो यह है तो समझेगे किसी से इसमें 4 रूपिया लेंगे अगर किसी से 4 रूपिया लेंगे आप यह आपका 6 रूपिया हो जाएगा तो इसी तरह यहाँ पर देखेंगे कि क्या इसमें यह लेंगे आकि इनके सब्सक्राइब कि इन के पास टू थेनके पास नहीं तो सब्सक्राइब लिख देंगे अब दिछ कि गया इनके पास पावर 1 यहां पे एक सक पावर 2 हैं तो कितना कौम हैं क्योंकि यहां पे सब्सक्राइब करेंगे और फिर आप देखेंगे कि इससे कंपेर करेंगे इस दोनों को कि इक्वल कैसे होगा सब्सक्राइब करेंगे तो दिमाग लगा यहां पर यहां पर माइनस हो जाए तो यहां पर फिर लिखेंगे अब यह फिरिमे और एक्समें मौल्टिप्लाइब करेंगे तो यह फिरिए एकस हो जाएगा यह भी माइनस काट जाएगा जो यह लिमांडर में बतंगे तो यह पहुत ही टाइप वोण में बताए अब चलेंगे टाइप टू में तो फूल मतलब अब detail से question को समझेंगे कि काइसे मतलब solve करें ओकी